संगत करनी संथ की क्या लुग राजे का लुग रा ले जावे नरक में संथ लुग राजे को संथ कानीर मलशंत्री माय ली संथ कामीर मलशंत्री माय ली समित का रामी निर्मल संद्री महाई है भी आवा कमन मिट जाय रे चनम मरण छुट जा दीजे अगराज चैटिस डीजे नर्सी चोधरी चन्दने उग्यों हरिये बाद में मरहेती उशी भई बन राय रे दीजे अभिवाज चेके आप सुगंद औराने करे मरिये दी रही रे सुगंदी चावे रही रे सुगंदी चाव पास उग्योरे तररे तूंग्रे मरिये ली भरक रही बन राये भरक रही बन राये दीजे अभिवाल चेके आप बड़े औरोंने बार सीमार है दी अप बड़े औरोंने बार सीमार है दी अपट गाठ घटमा ये अपट गाठ घटमा चंदन उग्योर हरिय बाग में खुशी भई बन राये और पास उग्योर डर डूंग्रे थरक रही बन राये जहां एक तरप चंदन के उगने से वन में चारों और खुशी और आनंद का महोल हो गया कि अपनी सीतल चाया के साथ साथ दिप्रे शुगंद से पूरे वन को महकाएगा वही दूसरी और बास के उगने से वन में चारों और उदासी छा गए कि एक दिन ये नुग्रा बास खुद जलेगा और पूरे वन को जला देगा और धीरे धीरे समय आगे बढ़ा जिसका डर था वही हुआ उसी वास के कारण जेंगल में आग लगए लौला की डावा टूंग रेम हरेली मिल गई जाड़ों जाड़े मिल गई जाड़ों जाड़ डीजे नरसी चोधरी और तो पक्खेरू सब उड़े गरामारी है ली हंस दो पेटो डारे दीचे अभिराज चेतो चन्दन हनस सूँ मुख बोल यो मारी है ली दीचे अभिराज चन्दन हनस सूँ मुख बोल यो मारी है ली धेक्यू जड़ो असराज ले धेक्यू जड़ो असराज दीचे अभिराज चेतो जड़ो लागी डावे डूंगरे मिल गई जड़ो जड़ो और तो पंखेरू सब उड़ गया और हंस लो बैठो डार जंगल में चारो तरफ आग बड़ी भयंकर फैल गई सारे जीव जन्तू पसू पक्सी अपनी अपनी जान बचा कर भाग गए पर एक हंस आग की लप्टों को चीरता हुआ चंदन की डाली पर बैढ़े मृत्यू से बिना डरे भाव के साथ अपनी डाली से लिप्टा हुआ देख चंदन हंस से बोल पड़ा कहा हे हंस राज मेरी तो जड़े बड़ी पतालों में गहरी है इसलिए इस आग में चलने को विवश हूँ पर तुम्हें तो भगवान ने पंक दिये हैं अपनी इन पंकों का स्तमाल कर और इस चंगल और आग को छोड़ कर अपनी जान बचा कर चला जा पर हंस आखों में आशू लेकर बोला हे चंदन तेरे फूल खाए तेरे पत्ते खाए तेरी डाली डाली खेले तेरी चाया में अपना जीवन दिताया और आज इन आग की लप्टों को देख कर आज इस मृत्यू के भई से अगर मैं तुम्हें छोड़ कर चला जाओं तो मेरा प्रीम कैसे चंदन हंस सु मुख बोलियों हाली हैली ते क्यों जरो हंस राजे ते क्यों जरो हंस राज डीजे जास फिर भी जाईया मी तो जरा बिना पाँखिया माराचा जरा है पतार आरे मारे जरा है पतार आरे मारे परिखाया पर्टियों लिया हाली है परिखाया पर्टियों जरा आरे जरा जरो हंस राजे ते क्यों जरा जरा है तर्शी चौधरी फल खाया पान पिरोलिया और रम्या डालो डाल थे तो जड़ों और महें क्यूं उबरां जीनों है कित्रा सार हंस रोता हुआ चंदन से बोला है चंदन मेरे जीवन पर तेरे बड़े उकार है और आज इस आग की लप्ता और इस संकट की घड़ी को देख कर मैं अगर तुझे छोड़ के चला जाओं तो मेरी मित्रता कैसी और मेरा प्रेम कैसा एक तरफ हंस और चंदन का तूट प्रेम देखकर भगवान की आख्मों में आशु टपक पड़े और इस प्रेम के लिए भगवान ने उस चंगल में इतनी भयंकर बारिश कर दिए कि चारों तरफ खुशी का बाहूल हो गया और आग की लप्ते भी बुझ गई साहिब कभीरदास जी ने कहा जन्दने हंसरो प्रेम देखने मारें दी पुदा बर शो प्रेम ने हुडए दी पुदा बर शो में बरे का है कबिर्शा घर्मी दास ने मारिये ली मित नित नव लागे शरे मित नित नव लागे संगत का नीर मलसंतरी मारिये ली संगत का नीर मलसंतरी मारिये ली आवा का मन मित जाये ले जनम मरन छुट जा